नए परिवहन कानून को लेकर ड्राइवरों के प्रदर्शन के बीच प्रदेश के मुख्या विश्णु देव साय ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से अधिकारियों की बैठक ली इस बैठक में मुख्य सचिव, डीजीपी, एवं सभी कमिशनर, आईजी, कलेक्टर, एसपी और दूसरे अधिकारी मौजूद रहे इस बैठक में सीम साय ने अधिकारियों को एहम निर्देश दिये हैं सीम साय ने अधिकारियों को आवशक वस्तूओं की सुचारू आपूर्ती बनाये रखने और ट्रक चालकों की देश व्यापी हर्ताल को देखते हुए आवशक विवस्था करने के निर्देश अधिकारियों को दिये हैं इसके साथ ही CM साय ने कहा कि प्रदेश में आवश्यक वस्तियों की किल्लत नहीं होनी चाहिए बैठक में CM विश्णुदेव साय ने कहा कि जिले में कानून व्यवस्था की स्थिती नियंतरण में रहे और किसी भी अन्यथा स्थिती में कलेक्टर SP की जिम्मेदारी तै की जाएगी विश्णुदेव साय ने ये जनता से भामक जानकारी ना फैलाने की अपील भी की है इसके साथ ही विश्णुदेव साय ने अफ़ा फैलाने वालों पर कारवाई के निर्देश दे दिये हैं और कहा है कि जनता तक सही जानकारी ही पहुँचनी चाहिए तो कुल मिलाकर ट्रकों और बस ड्राइवरों की हड़ताल को लेकर 36 गड़की सरकार अब एक्शन मोड में आ गई है सीम विश्णुदेव साय के निर्देशों पर आपकी क्या राय है कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं साथ ही इस वीडियो को जादस जादा लाइक और शेर करें और IBC24 के हमारे यूट्यूब चैनल खबर विबाद को ज़रूर सब्सक्राइब करें नमस्कार